नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं NewsClick. बीते कई दिनों से दिल्ली विश्वविद्यालय के शिक्षक सड़कों पर हैं। एडहॉक की मांग, एडहॉक शिक्षकों की परमानेंट नियुक्ति से लेकर प्रमोशन तक को लेकर वे दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रशासन, MHRD और UGC से रार कर रहे हैं। आखिर क्यों है ये इतना बड़ा मुद्दा और ये मुद्दा आम लोगों पर, हम जैसे लोगों पर क्या असर डालता है, इन सारी चीज़ों को लेकर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं दिल्ली विश्वविद्यालय के शिक्षक, डेमोक्रेटिक टीचर्स फ्रंट के पदाधिकारी राजीव कुंवर। राजीव सर, अगर आपसे बातचीत की शुरुआत करें हम हम दिल्ली University को काफ़ी दिनों से देख रहे हैं कि वहाँ पे जो है बवाल जो है वो थम नहीं रहा है। टीचर्स अलग अलग protest में जा रहे हैं, कभी जो है वो MHRD जाते हैं, कभी जो है सिविल लाइंस जा रहे हैं। अगर आप समझा पाएँ हमारे आम दर्शकों को कि आखिर शिक्षकों के इतना रोष के पीछे की वजह क्या है और क्यों आप लोग जो है इस आंदोलन को लेके जो है सड़कों पर हैं।
देखिए, कुछ चीज़ें बहुत स्पष्ट रूप में सामान्य तौर पर समझने की ज़रूरत है। उसमें सबसे आप देखेंगे कि 10 से 10 साल से 15 साल से यहाँ दिल्ली विश्वविद्यालय में बड़े पैमाने पर नियुक्तियाँ नहीं हुई हैं। छोटी मोटी नियुक्तियाँ 2014 के आसपास, 15 के आसपास कुछ सौ नियुक्तियाँ हुई, लेकिन बड़े पैमाने पर आप देखेंगे 2008 के बाद से लेके 2019 हो गया है, नियुक्तियाँ नहीं हो रही हैं। और जिसका परिणाम है कि बाकायदा यहाँ 50% टीचर एडहॉक है। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि 2008 के बाद से लेके 2019 तक किसी भी को दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रमोशन नहीं मिला है। यानी जो सिक्स्थ पे कमीशन से जो मिलना था प्रमोशन, सर्विस कंडीशन, अब वो पूरी तरह से आ, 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 मैं सिक्स्थ पे कमीशन कह रहा हूँ, सेवेंथ पे कमीशन तो अभी आया।
सेवेंथ पे अच्छा, आप सिक्स्थ पे कमीशन क्यों?
मैं सिक्स्थ पे कमीशन की बात कर रहा हूँ, 2000 जो 10 में आया, यानी 2008 के बाद से लेकर आज तक 2019 तक आपको मैं, आ, मैं मेरी नियुक्ति 2001 की है और मैं अभी भी उसी असिस्टेंट में हूँ, यानी मुझे भी कोई प्रमोशन नहीं मिला है।
हम्म हम्म आप उसी पे पे स्केल में।
तो आप इसी से समझ सकते हैं, जबकि मैं सीनियर प्रोफेसर के तौर पर एज वाइज अगर देखें जो 20 साल से पढ़ा रहे हैं, तो हालत कमोबेश पूरी University की जहाँ पर कि आधा हिस्सा एडहॉक है और आधा बिना प्रमोशन के है और दूर दूर तक कोई उम्मीद की किरण नहीं दिखाई देती है। जब विश्वविद्यालय प्रशासन के पास जाओ तो वो कहता है कि MHRD रिस्पॉन्सिबल है, उसने 2006 में 16 में हमें एक पत्र लिखा है जिसमें फाइनेंशियल कोई भी अगर बदलाव लाना है तो उसको प्रायर अप्रूवल लेना होगा University University को, MHRD और UGC से।
हम्म
और यहाँ जाओ तो कहा जाता है कि ये तो हमने पहले ही आ, सारा कुछ क्लिंच कर दिया है, ये तो विश्वविद्यालय का की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो बिल्कुल गेंद की तरह, फुटबॉल की तरह जो है वो खेला गया। आप देखेंगे कि पिछले लगातार दिनों से दिल्ली विश्वविद्यालय के टीचर्स सड़कों पर हैं, लेकिन अभी जो ये तत्काल हुआ इसमें एक बहुत बड़ा जो झटका लगा कि अचानक से 28 अगस्त के एक चिट्ठी का हवाला देकर यह कहा गया कि जितने एडहॉक टीचर हैं अब उनको गेस्ट बनाया जा रहा है। और गेस्ट का मतलब, एडहॉक का मतलब है कि 80 जो बेसिक पे है पचासी छियासी हज़ार रुपये प्रति माह, उसको सीधे पंद्रह सौ रुपये दिहाड़ी के हिसाब से, पंद्रह सौ रुपये रोज के हिसाब से, माने प्रति क्लास के हिसाब से शिक्षकों को दिया जाएगा।
हम्म
और ये एक ऐसा झटका था कि आप परमानेंट तो नहीं कर रहे हैं और उल्टा आप उनका डिमोशन एक तरह से कर रहे हैं, जिसको गेस्ट बना रहे हैं।
हम्म
और ये एक ऐसा मसला आया जिसके बाद चाहे वो परमानेंट टीचर हो, चाहे वो एडहॉक टीचर हो, एक तरफ प्रमोशन नहीं, दूसरी तरफ एडहॉक को गेस्ट में कन्वर्ट किया जा रहा है। जैसे लंबे समय से जो दबा हुआ एक बल कह लीजिए गुस्सा था, रोष था, वो एकदम से उभर कर सड़क पर आ गया।
हम्म। सर इसमें मैं आपको जो जब सुन रहा था तो इसमें दो चीज़ें हैं। हमने इस पूरे आंदोलन में जो है आ, मतलब महिला जो शिक्षक हैं उनकी भी भागीदारी देखी है और उनकी भी उन्होंने भी अपनी समस्याएँ बताई हैं। अगर आप बहुत संक्षिप्त में बता पाएँ कि महिला शिक्षक जो है इतनी बड़ी संख्या में आपके साथ आई और उनकी क्या समस्याएँ हैं?
देखिए, ये जो आंदोलन है उसमें महिलाओं की भूमिका, हिस्सेदारी उतनी ही है जितनी पुरुष की। मतलब कोई अंतर आपको दिखाई नहीं देगा। चाहे अभी आपको एक बात बता दूं कि जब टेम्परेचर 8 डिग्री और 9 डिग्री दिल्ली का चल रहा है और रात में थोड़ी हल्की फुल्की बारिश भी, और ऐसे में खुले आसमान के नीचे विश्वविद्यालय प्रशासन के सामने दिल्ली विश्वविद्यालय का शिक्षक धरने पर रात और दिन बैठा हुआ है खुले आसमान में, और उसमें महिलाएं भी उसी तरह से हैं, क्योंकि उनकी हालत और और भी खराब है।
हम्म
आप समझ सकते हैं कि फैमिली प्लानिंग नहीं हो पा रही है कि जो बच्चे को कैसे मैटरनिटी लीव नहीं है, ना ही और किसी तरह का उनको बेनिफिट है।
हम्म हम्म हम्म
सर सिजेरियन उस दिन उन्होंने अपने हाल दुख को दिखाया था, वहाँ पर बताया था संडे के दिन, और लोगों ने जाना कि क्या स्थिति है कि सिजेरियन के दो दिन के बाद अगर किसी टीचर को क्लास पे ज्वाइन करना पड़े तो कितनी अमानवीय हालत है, ये हम सबको समझना है।
हम्म
और अगर आप नहीं जाएंगे तो सीधा नौकरी से बाहर।
हम्म। सर दो दूसरा जो सवाल मेरा आ, मेरा आपसे है वो जो है लेकर है कि आ, मैं ये कहूँ कि जब आप लोगों का आंदोलन चल रहा था तो आर्ट्स फैकल्टी पे हमने जो है एक दूसरे तरीके का आंदोलन भी देखा जहाँ पे गेस्ट टीचर जो है वो जो है अपनी मांगों को लेकर आए थे। वो ये कह रहे हैं कि ये एडहॉक टीचरों का जो पूरा आंदोलन है वो हमारे हितों के खिलाफ है। आ, क्या आपके आंदोलन में और उसमें क्या विरोधाभास है?
इसको मैं इसको मैं समझ रहा हूँ, मैं समझ रहा हूँ आप जो सवाल पूछना चाह रहे हैं। देखिए, एक बात आपको मैं बता दूँ, दिल्ली विश्वविद्यालय का जो टीचर एसोसिएशन है वो देश भर के एसोसिएशन में सबसे अलग किस्म का है, जहाँ पर कि एक ही छतरी के नीचे परमानेंट टीचर भी हैं और एडहॉक भी हैं।
हम्म
ये हमें समझने की ज़रूरत है। वो कहीं भी टेम्पररी एडहॉक किस्म के जो एम्प्लॉय होते हैं वो कहीं भी एसोसिएशन का हिस्सा नहीं है, उनका अलग एसोसिएशन, क्योंकि दो अलग हित हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय दिल्ली विश्वविद्यालय शिक्षक संघ दो अलग हितों के शिक्षकों का एक छतरी के नीचे आ, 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 आना, ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि आप देखेंगे कि निजीकरण की जो प्रक्रिया चली है उसमें लगातार इसी का सहारा लिया गया है। दोनों हितों की टकराहट के द्वारा सरकार जो है, चाहे कोई भी सरकार हो, वो फ़ायदा उठाती है और यूनियन को तोड़ने का काम करती है, प्राइवेटाइज करने में इसका इसकी भूमिका निभाती है। लेकिन दिल्ली विश्वविद्यालय शिक्षक संघ ने इन दोनों सवालों को इकट्ठा जोड़ के लड़ने का जो मादा किया है कि आज जो कोशिश हो रही है, निजीकरण की कोशिश जो हो रही है, क्योंकि जैसे ही आपने एडहॉक को गेस्ट बनाया, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है निजीकरण की तरफ आप एक और कदम उठा चुके हैं। तो इस चीज़ को हमने ज्वाइंटली लड़ा है। अभी जो शिक्षक इस चीज़ को नहीं समझ पा रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि गेस्ट का इंटरेस्ट अलग है, रिसर्चर्स जो हैं वो अगर एब्जॉर्ब हो गए तो फिर हमारा क्या होगा। तो कई सारी चीज़ें हैं जो जिसका कि जिसके की जरिए उनसे बात करने की ज़रूरत है। अगर ये सिस्टम ही ख़त्म हो गया, public education funded education system ही ख़त्म हो गया, तो फिर क्या रिसर्चर और क्या गेस्ट, तो उनसे अभी बात करने की इस संदर्भ में ज़रूरत है।
हम्म सर ये तो बात हुई दिल्ली विश्वविद्यालय की, है ना? लेकिन जो है जब हम देखते हैं तो आंदोलनों का स्वरूप अगर हम देखें, दिल्ली विश्वविद्यालय में भी आंदोलन चल रहे हैं, JNU में फीस जो वृद्धि है उसको लेके आंदोलन चल रहा है, JNU के बिल्कुल बगल में IIMC है, वहाँ पे भी जो है फीस बढ़ोतरी हुई है, जामिया के बच्चे जो हैं सड़कों पर हैं।
अलग अलग देश के अलग अलग हिस्सों से जो है वो लोग जो है सड़कों पे हैं। एक जो बड़ा कंटेंशियस प्रोविज़न जो है, जो लोग कह रहे हैं कि आईआईटी काउंसिल ने जिसको पारित किया है कि अब जो है आप टेन्योर ट्रैक करेंगे, तो हम ये देखते हैं कि टीचर्स और शिक्षक जो है वो दोनों सड़कों पे हैं। एक तरीके का टीचर और जो स्टूडेंट हम कहें कि जो दोनों जो है वो सड़कों पर हैं और एक पैन india रेजिस्टेंस की जो है कहीं ना कहीं जो है मतलब भूमिका बन रही है।
स्टूडेंट सड़कों
आप कैसे देखते हैं इस पूरी डेवलपमेंट्स को?
देखिए, मैं तो इस रूप में देखता हूँ कि जो भूमिका संसद में होनी चाहिए थी वो संसद वो भूमिका निभा नहीं रही है।
हम्म
मैं इतना भद्र संसद आज के पहले ज़िंदगी में मैंने नहीं देखा था कि जो डिबेटिंग क्लब की तरह से जो सिटीजन्स अमेंडमेंट बिल पर जो बातें हो रही थी कि एक मिनट की गुहार लगाई जा रही थी कि प्लीज़ एक मिनट मुझे और बोलने का मौका दे दिया जाए।
हम्म
आज तक हमने देखा है कि जब भी इस तरह की विभाजनकारी इशूज़ रहे हैं उन सवालों पर पार्लियामेंट रुक जाती थी।
हम्म
आज पार्लियामेंट रुक नहीं रही है। कहीं भी कोई रेसिस्टेंस जो पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा पार्लियामेंट के अंदर होना चाहिए था वो है नहीं। ऐसी स्थिति में ये जो अमानवीय अमान और विभाजनकारी और जो निजीकरण की जो प्रक्रिया चल रही है उसका रेसिस्टेंस Universities से जहाँ जहाँ भी Universities में स्थिति बन रही है वहाँ रेसिस्टेंस आ रहा है।
हम्म
और आप देखेंगे कि जो भूमिका JNU के स्टूडेंट यूनियन कर रही है, जो भूमिका शिक्षक आंदोलन कर रहा है, वो भूमिका आज तक ये भूमिका संसद के अंदर पार्लियामेंट पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा होती थी, वो नहीं हो रही है।
हम्म
और उस भूमिका को निभाने की जो कोशिश है वो University में अभी अलग अलग रूप में है। आज ज़रूरत है कि ये जो तमाम प्रतिरोध के स्वर हैं उन तमाम स्वरों को कैसे एक जगह इकट्ठा किया जाए, एक प्लेटफॉर्म दिया जाए जिस प्लेटफॉर्म के जरिए हम आगे आंदोलन को एक दिशा दे सकते हैं।
तो सर, जब आप जब हम पैन india रजिस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं और हमने जो है अलग अलग हमने जो है अलग अलग Universities के जो है टीचर से भी जब बात की तो एक चीज़ तो साफ निकल के आ रही है कि इसका कहीं ना कहीं कनेक्ट जो है वो नई जो शिक्षा नीति जो ले, ये लोग लेके आ रहे हैं उसके साथ है।
बिल्कुल सही बात आपका, बिल्कुल।
मैं आपसे अगर समझना चाहूँ कि इसके इम्प्लीकेशंस क्या है, अगर आप बहुत सरल शब्दों में समझा पाएँ कि क्योंकि हमारे जो ये, ये जो पूरा शो है वो आम लोग भी देखते हैं, अगर समझा पाएँ कि उन पे इस पूरी शिक्षा नीति का जो असर है वो कैसे जाएगा, आपको क्या लगता है?
देखिए, नेशनल education पॉलिसी, इसका इसमें जो नेशनल शब्द है वो बहुत महत्वपूर्ण है कि अभी तक education जो था वो स्टेट का, जब आज़ादी मिली थी तब education जो है वो स्टेट का सवाल था, और जब आपातकाल के दौरान में इसको जो है सेंटर और स्टेट दोनों की लिस्ट में, कॉमन लिस्ट में लाया गया।
हम्म
और अब जो कोशिश हो रही है ग्लोबलाइजेशन के इस दौर में कि स्टेट से वो चीज़ अधिकार को छीन के सेंट्रलाइज किया जा रहा है। तो सेंट्रलाइजेशन ये पहला एस्पेक्ट है कि जिसमें राज्यों को अपनी शिक्षा नीति बनाने का एक तरह से अधिकार खत्म हो जाएगा। जो भी होगा वो एक केंद्रीकृत तरीके से बनेगा। इसका इम्प्लीकेशन आप समझें अगर, अगर तो हमारी विविधता वाली जो जो डाइवर्सिटी है देश में, जो अलग-अलग तरह की डाइवर्सिटी है, इसमें अलग तरह के नीड्स भी हैं। education जो है उन नीड्स को, उस ज़रूरतों को, अलग-अलग जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए स्टेट के पास आ, आ, हर जैसे जैसे आप अगर देखेंगे कि पहाड़ नॉर्थ ईस्ट अभी जलजला है, क्यों है?
अगर बता पाएँ कि कैसे?
क्योंकि आपने वहाँ का जो कंडीशन है, आप अगर कहानी पढ़ाएंगे तो कौन सी कहानी पढ़ाएंगे जिससे वो बच्चा, अगर मैं लिटरेचर के जरिए एजुकेट करना चाहूँगा तो कौन सा टेक्स्ट दूं? इतिहास अगर मैं पढ़ाना चाहूँगा तो कौन सा टेक्स्ट दूं? क्या वो एक ही टेक्स्ट होगा या अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग होगा? ये एक विस्तार से इस पर अलग से बात हो सकती है। मैं इस मैं इसके चूंकि और दूसरे तीसरे जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उसको ध्यान दिलाना चाहूँगा। नंबर दूसरा जो इसके साथ है वो सीधा-सीधा कमर्शलाइजेशन है।
आप ये कह रहे हैं कि शिक्षा महंगी हो।
महंगी ही नहीं, पूरी तरह से कमर्शलाइज्ड हो जाएगी। महंगा जो है वो तो एक छोटा सा टर्म है। मैं एक झटके में, चाहे वो स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस हों, चाहे वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हों, उन सबको प्राइवेट प्लेयर्स को सुपुर्द करने का नीति है एनईपी।
हम्म।
कैसे? तो इसमें दो एस्पेक्ट हैं। UGC एक एस्पेक्ट है, जो UGC दो काम करती है, एक तो अनुदान का काम करती है और दूसरा रेगुलेशन का काम करती है।
और दूसरा रेगुलेशन काम करती है।
अनुदान का हिस्सा खत्म करके इसको हेफा में दिया जा रहा है, हायर education फंडिंग एजेंसी जो लोन देगी, यानी अनुदान को कर्ज में बदला जा रहा है।
हम्म। अगर आप समझा पा रहे हो।
अनुदान का कर्ज में बदलने का मतलब क्या है कि अभी जो हमारी सैलरी है, टीचर्स की सैलरी है, वो UGC से आती है।
हम्म।
अब अगर मेरी सैलरी UGC से नहीं आएगी तो वो कहां से आएगी? तो या तो वो कर्ज आधारित होगा और जिसका फीस जो है वो के रूप में वसूली होगी स्टूडेंट्स की।
हम्म। हम्म।
तो इसमें दो एस्पेक्ट आएगा कि मेरी सैलरी जो है उसको आ, कम किया जाएगा, और या फिर ऐसे ऐसे मैकेनिज्म जैसे टूल्स बनाए जाएंगे, जैसे मूक एक कॉन्सेप्ट आया है कि ऑनलाइन जो है वो रिकॉर्डिंग करके और उसके जरिए आपको पढ़ाया जाए, ताकि खर्च जो है उसको कम से कम किया जाए और उससे ज़्यादा से ज़्यादा फीस वसूली जाए, तभी मुनाफा कमाया जा सकता है।
कम किया जाएगा, कम से कम किया जाए।
तो इसका दूसरा एस्पेक्ट जो है वो है रेगुलेशन का।
एक अनुदान और दूसरा रेगुलेशन, यानी शिक्षा कैसी होनी चाहिए, उसका मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या हो। अब कह रहे हैं कि जितने इंस्टीट्यूट हैं वो तीन तरह के इंस्टीट्यूट होंगे, जहां रिसर्च होगा, जहां रिसर्च और education होगा और जहां सिर्फ education होगा।
एकेडमिक
और तीनों तरह के इंस्टीट्यूट इंडिपेंडेंट होंगे, जिसको बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, जैसे प्राइवेट कंपनियां चलती हैं वैसे अब कंपनियों के हवाले इनको किया जाएगा और वो कंपनियां तय करेंगी, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स तय करेंगे कि हमारे यहाँ education कैसा हो। तो यानी कुल मिला के वही सब तय करेंगे कि फीस कैसी होगी, वही तय करेंगे कि क्या पढ़ाना है और वही तय करेंगे कि किसको कितना सैलरी और प्रमोशन दिया जाए या न दिया जाए। यानी पूरी तरह से वो इंडिविजुअल जो है कॉन्ट्रैक्ट होगा, जो UGC अभी करती थी कि वेतनमान होता था जो पूरे देश में लागू होता था, उस पूरे सिस्टम को ही खत्म किया जा रहा है। तो एक झटके में विभिन्न तरीके के इसको
तो हम ये कह सकते हैं कि एक शिक्षक को दस हज़ार सैलरी भी मिल सकती है और एक को एक लाख सैलरी भी मिल सकती है, यही है, यही है ना मतलब।
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ तक कि जैसे हिंदी अगर कोई पढ़ा रहा है, मैं हिंदी का टीचर हूँ, तो हिंदी का अगर मार्केट वैल्यू उनको नहीं लगेगा तो वो हो सकता है कि आ, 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 मुझे जो है दस हज़ार दें, और इकोनॉमिक्स का अगर वैल्यू है तो उसे एक लाख दें, और हो सकता है इकोनॉमिक्स में भी किसी को वो पचास हज़ार दें और किसी को डेढ़ लाख दें। और वहाँ अनिवार्य कर दिया गया है कि आपके फैकल्टी मेंबर्स बाहर से भी होंगे, इतने स्टूडेंट्स बाहर से होंगे जिनको आपको इतना फीस देना, ताकि हाँ वो फीस के तौर पर वो वसूली कर सके।
हम्म हम्म हम्म,
खैर, मेरा कहने का आशय ये है कि ये जो पूरी की पूरी तैयारी एनईपी की, वो एक तरफ तो सेंट्रलाइजेशन, दूसरा कमर्शलाइजेशन और तीसरा कम्युनलाइजेशन की तैयारी है। क्योंकि सेंट्रलाइज तरीके से नियंत्रित करके इसके पीछे जो ताकत है वो इसको पूरे तरह से कम्युनलाइज करने का आ, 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 की तैयारी है, जिनको स्किल education चाहिए।
ठीक है, ठीक सर, अ, मतलब अ, ये तो सारी चीज़ें बात हुई, लेकिन अब अगर हम दोबारा वापस लौटें Delhi University और इन सारी चीज़ों पे, तो हर एक आंदोलन के साथ जो है मतलब एक ये जो प्राकृतिक सवाल होते हैं, नेचुरल जो सवाल होते हैं, वो जुड़े होते हैं कि नहीं आगे नहीं, कि सफलता कहाँ मिली है, सफलता कितनी मिलेगी, या फिर आगे का अब अभी तक सफलता क्या मिली और आगे का रास्ता क्या होगा।
कि आगे क्या, देखिए बिल्कुल, देखिए अभी तो मैं मैं इसको संक्षेप में बता दूं कि पहली बात तो ये है कि आ, कई चीज़ों में आ, सरकार ने हमारी मांग को इमीडिएट माना। जो फुटबॉल की तरह हम इधर से उधर घूम रहे थे, दो दिन के अंदर वीसी भी बैठने के लिए तैयार हुआ और UGC भी एकदम से बैठी, और उसमें उन्होंने तीन चार चीज़ें जो है वो उन्होंने अधिसूचित किया है कि हम करेंगे, जिसमें एक प्रमोशन का सवाल है और दूसरा अट्ठाईस की जो हाँ कि तब तक इन एडहॉक्स को कंटिन्यू रखा जाएगा जब तक कि वो पोस्ट भरी नहीं जाती है।
अपॉइंटमेंट्स के।
लेकिन हमारा सवाल उससे आगे का है कि क्या ये जो भरने की प्रक्रिया है, इस भरने की प्रक्रिया में जिस तरह से JNU में हुआ कि संदीप शर्मा को जो है इमीडिएट माने जो स्टूडेंट यूनियन का एबीवीपी सौरभ शर्मा, हाँ, उसको नौकरी दे दी जाती है।
सौरभ शर्मा सौरभ शर्मा।
तो क्या जो सालों से पढ़ा रहे, जो 10 साल से 15 साल से पढ़ा रहे टीचर्स हैं, अब वो कहाँ जाएंगे अगर उनकी जगह ऐसे सौरभ शर्मा जो है नियुक्त हो जाएंगे? तो ऐसी स्थिति में हमारी ये मांग अभी जारी है कि जो लंबे समय से पढ़ा रहे लोग हैं उनको कैसे एब्जॉर्ब कराया जाए। ये हमारे ट्रेड यूनियन की जो है आज ज़बरदस्त मांग उभर के आई है और जिसके लिए लोग अभी भी सड़कों पर जमे हुए हैं।
ठीक है, शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमें फेसबुक पे लाइक कीजिए, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कीजिए और भी हम आपको वीडियो जो है लाते रहेंगे। शुक्रिया।